अगर आपने भी बिहार बूर्ट से 2022 इसवी में मैट्रिक या इंटर का एक्जाम पास किया है तो जो प्रोथसाहन रासी के लिए बिहार सरकार के तरब से ओनलें शुरू हुआ है अगर वो पैसा आपका आ गया तब तो आपको बधाई हो लेकिन अगर आपका पैसा नहीं आय कही पर आपका स्मस्याइं दिखाइ दे रही है यानि जानि कि आपका पैसा आपके अकाउंट में नहीं आया बर्त मिसमेच मेंच कहींठ है कहीं से सब्सक्राइओं दीधा रहा है याए context दिखा रहा है जैस्टर दिखाः तो यह सारी समस्याओं की अज़त से अगर पैसा आपका अभी तक नहीं आया है तो आपको इस वीडियो में इस बात के लिए बिल्कुल निश्चिंत में कर दूँगा कि आपको पैसा 100% मिलेगा और कैसे मिलेगा क्या करना होगा उसकी भी चर्चा हम करने वाले हैं इस वीडियो में क्यों का सारा समस्या सारा जो confusion है दूर हो जाएगा तो सबसे पहर तो इसके लिए हम गूगल में सर्च करेंगे और 2022 यहां से करें चेक और online apply तो simply हमें यह click करके open कर लेना है इस post को और इस post में हम नीचे आएंगे तो कुछ eligibility पहले आपको check कर लेना है कि आप उसके लिए eligible हैं की नहीं अगर आप metric first division से pass हैं तब तो आपको 10,000 रुपया मिलेगा metric second division से हैं तब तो आपको 8,000 रुपया मिलेगा interpass हैं और चात्राएं हैं तब तो आपको 25,000 रुपया मिलेगा लेकिन याल रखेगा कि interpass अगर चात्र हैं लड़का हैं तो आपको कुछ भी नहीं मिलेगा और अगर आप लड़की हैं चात्रा हैं तो जा है first हो, second हो, third हो या फिर SC हो, ST हो, general हो BC1 हो, BC2 हो आपको 25,000 रुपया मिलेगा ही मिलेगा तो ये पहले eligibility आपको देख लेना है कि आप इसमें fit होते हैं कि नहीं अगर fit होते हैं आपका status में कहीं problem दिख रहा तो मैं आपको उसका समधान बताऊंगा अपना status चेक कर लेना है कि आपके status में दिखा क्या रहा है not found दिखा रहा है, process में दिखा रहा है अगर process में दिखा रहा है और अगर सब कुछ verification हो रहा है या फिर initiated लिख दिया इनिशेटर मतलब होता है कि शुरू हो गया तो आपको कुछ भी नहीं करना है चुपचाप इंतजार करना है लेकिन अगर account से समधित कोई दिक्कत है mismatch कुछ हो रहा है चाहे marks हो, date of birth हो, नाम हो पिता का नाम हो, या फिर spelling हो अगर ये mismatch हो रहा है तो क्या करना होगा उसकी हम चर्चा आगे करेंगे स्टेटस चेक करने के बाद जो समस्याय हैं उनका समधान जानते हैं और समधान जानने के लिए आपको हम दिखाते हैं ओर नोटिफिकेशन तो बिहार के सिक्षा विभाग की तरब से जो ये करनिया उत्थान योजना को ले करके प्रोसाहन रासी को ले करके जो ये नोटिफिकेशन जारी किया गया सुचना जारी किया इसमें है क्या तो पहली बात तो आपको ये समझ लेना है कि 2021 और 22 अगर दोनों साल में पास करने वाले चात्र अभी तक अगर पैसा उनको ना मिला है तो आगे इस देखे सुचना में एक बहुत खास बात है जिसको जान करके आपका सारा टेंसन खतम हो जाएगा एक बात मैं आपको बता दूँ कि याद रखिए कि सिक्षा भी भाग क्या करता है कि बिहार बोड से पास करने वाले सारे बच्चों का डेटा मंगा लेता है कि हाँ भई 2022 में कितने छात्रों ने पास किया फर्ष्ट कितने हैं सेकंड कितने हैं लड़कियां कितनी हैं इंटर में उनका संख्या के हिसाब से पचीस जैसे अब लड़कियों की बात करें हम इंटर में first division से metric pass किया उस संख्या को 10,000 में गुना कर दिया गया और उतना पैसा allot कर दिया गया मतलब यह हुआ कि अगर आप eligible हैं तो आपके नाम से पैसा allot हो चुका है पैसा आपके नाम से जारी हो चुका है आज मिले, कल मिले, साल भर बाद मिले दो साल बाद मिले, लेकिन आप उसको लेने के लिए पात रहें, कभी भी आप उसको ले सकते हैं, जब आपका सारा डिटेल सही सही वीभाग के पास पहुंच जाएगा आपको ये प्रोसाहन रासी आपके एकांट में मिल जाएगी, यहां पर देखे, इस बात को बहुत ध्यान साब को देखना है, कि जो 2021 में पास हैं और उनको नहीं मिला है, तो उनको तो 10,000 ही मिलेगा, क्योंकि 2021 के नियम के हिसाब से 10,000 ही मिलना था, लेकिन जो 2022 में पास हैं, उनको से गलती हो, गलती हो जाने कि इस्थीती में निबंधन यानि के रेजिट्रेशन अगर कहीं पर कोई गलती है, तो आपका निबंधन पहले होगा रद, आपका registration रद होगा और उसके बाद दोबारा से आपको registration कराने का मौका मिलेगा और यही नहीं अगर रद होता है और आपका mobile नमबर भी अगर सही सही उसमें डाला हुआ है तो रद होने की सुचना आपको message के जरिये भी मिलेगी और जैसे ही आपका application रद होगा दोबारा से आप online कर सकते हैं और जैसे ही सही सही सुचनाओं के अनुसार आप दोबारा online करेंगे आपका पैसा आपके account में प्रोसाहन रासी का आ जाएगा मतलब यह हुआ कि आपके नाम से पैसा a lot हो चुका है यह बात मैंने पहले भी कहा कि पैसा जब आपके नाम से a lot हो चुका है तो चाहे हो पैसा आज मिले आज से 5 महीने के बाद मिले 10 महीने के बाद मिले मिलना तो आपको है ही ओ पैसा वापस जाएगा नहीं ओ आपको मिलेगा ही आप कभी भी उस पैसे को प्राप्त कर सकते हैं लेकिन आपको प्रयास करना है कि ये status चेक करते रहे हैं जैसे ही reject हो आपको मौका दोबारा जरूर मिलेगा registration करने का यानि online करने का और online करने के बाद जो detail आपका सही सही है जो आपके mark sheet के हिसाब से है जो आपके registration के हिसाब से है ओ detail डालें दोबारा से निबंधन यानि के registration कराएं और उसके बाद जब सत्यापन यानि verification कंप्लीट हो जाएगा तो आपको user ID और password मिल जाएगा और अब फिर दोबारा से अपने form को submit करें और इसके बाद आपके account में प्रोसाहन रासी metric inter का पैसा आ जाएगा तो ये बात मैं आपको सपष्ट कह रहा हूँ कि जिनके भी form के status में जो भी समस्याएं आज दिखाई दे रही हैं ओ समस्याएं अपने आप खत्म होंगी या तो आपका पैसा आएगा या फिर आपका form reject होगा पैसा आ गया तब तो अची बात है और अगर form reject हो गया तो आपको दोबारा online करने का मौका मिलेगा 100% मिलेगा और तो दोबारा online करने के बाद आप जब सही सही online करेंगे तो जाहिर सी बात है कि आपका पैसा भी 100% आही जाएगा तो चाहे तो verification complete होने का इंतजार करें और verification complete हुआ तो पैसा मिलेगा जरूर बस आपको status चेक करते रहना है वही जो लिंक मैंने बताया वहाँ से आपको status चेक करते रहना है अगर रिजेक्ट होता है तो दोबारा से online करने का प्रयास करना है तो फिलाल इस वीडियो के लिए इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ